Hello friends, welcome in my new video. तो दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं एक नया पावर प्लांट जिसके अंदर आप देख रहे हैं ये पैनल के ऊपर सारे लूप्स आपके अवेलेबल हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें डिफरेंट टाइप्स के लूप्स हैं जिनसे पूरा boiler कंट्रोलिंग ऑपरेशन सारी चीज़ें हो रही हैं। चलिए इसको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं ये टेम्परेचर स्कैनर जिसके अंदर 16 नंबर चैनल अवेलेबल हैं जिसमें आप 16 टेम्परेचर्स देख सकते हैं। उसके बाद आपका ये मेन स्टीम प्रेशर आ रहा है जहाँ पे आप मेन स्टीम का प्रेशर देख रहे हैं जो कि अभी twelve point five K G per centimetre square. उसके बाद आप देख रहे हैं ड्राफ्ट जो कि हमारा फर्नेस के अंदर लगा था जिसको फर्नेस ड्राफ्ट बोलते हैं। उसके बाद आप रिसर्कुलेशन का लूप देख रहे हैं और ये हमारा पूरा पैनल इंस्ट्रूमेंटेशन पैनल होता है। बाकी ये आपका आता है स्टीम फ्लो, जहाँ पे आप स्टीम का फ्लो आता है। उसके बाद ये वाटर फ्लो नीचे आप देख पा रहे हैं कि उसकी टोटलाइजिंग हो रही है। उसके बाद ये आपका सबसे मेन लूप होता है ड्रम लेवल लूप। उसके बाद ये बज़र दिया हुआ है एक जिससे सारा कंट्रोलिंग होता है और कुछ बड़े स्क्रीन्स दिए गए हैं जैसे कि मेन प्रेशर पे और ड्रम लेवल पे। ये स्क्रीन्स के ऊपर दिखाई दे रहा है। बाकी ये आपका एक पूरा स्टार्टर पैनल है, I D F D different motors के स्टार्टर, फीड पंप, वो सब चीज़ें हैं। उसके बाद ये हमारा जंक्शन बॉक्स है, ये सब वायरिंग्स यहाँ से किया गया है। यहाँ पे आपका ये थर्मोकपल्स लगे हैं पैच के ऊपर, ये फर्नेस का लूप है, यहाँ पे ये सारा हो जाता है। उसके बाद ये हमारा स्टीम फ्लो का ऑरीफेस प्लेट लगा हुआ है जिसमें आप देख रहे हैं दो फ्लेंजेस के बीच में ये वाइट कलर का जो है ये ऑरीफेस होता है। इसमें देखिए आप देख पा रहे हैं कि अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम मेंशन रहता है, प्लस आ, सारी चीज़ें इसमें कैलकुलेशंस ये रहती हैं। उसके बाद ये लूप के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर कंडेंसेट पोर्ट लगाने के बाद इस लाइंस को नीचे लेके आया गया और फिर यहाँ पे हमने ट्रांसमीटर इंस्टॉल किया है जो कि आपको डीपी देता है स्टीम फ्लो ट्रांसमीटर्स का। स्टीम फ्लो के बाद ये पूरा लूप हो जाता है इस तरह से। उसके बाद आप ये देख रहे हैं रिसर्कुलेशन का एक कंट्रोलर लगा हुआ था, ये उसका कंट्रोल वॉल्व है। इस कंट्रोल वॉल्व के ऊपर रिसर्कुलेशन का लूप होता है, ये जितना भी एक्स्ट्रा प्रेशर होता है रिलीज़ कर देता है। उसके बाद ये आपका ड्रम लेवल का कंट्रोल वॉल्व है, जैसे कि आप देख रहे हैं ये ड्रम लेवल का कंट्रोलर है, कंट्रोल वॉल्व है। उसके बाद वो पूरा फीड वाटर का सेक्शन है। चलिए आज फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.